हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे channel B and B stock market में। Friends, brokerage firm ICICI direct ने दो स्टॉक्स चूज़ किए हैं शॉर्ट टर्म के लिए, जिसमें हो सकता है अच्छा खासा मुनाफा। उनको share करते हैं, पर उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, जिससे कि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। corona वायरस के कारण जिन सेक्टर्स पर सबसे ज़्यादा असर पड़ा है उनमें ऑटो इंडस्ट्री भी है। ईयर 2020 में लॉकडाउन ख़त्म होने के बाद ऑटो स्टॉक्स में ज़बरदस्त तेज़ी आई, लेकिन इस साल फरवरी से ऑटो स्टॉक्स में काफ़ी गिरावट हो रही है। इसकी सबसे बड़ी वजह है corona वायरस की सेकेंड वेव। काफ़ी सारे स्टेट्स में लॉकडाउन देखने को मिल रहा है, कुछ जगह कर्फ्यू देखने को मिल रहा है, जिसके कारण ऑटोमोबाइल की सेल में काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखी गई है। लेकिन एक बात काफ़ी ज़्यादा नोटिस करने वाली है, ऑटो स्टॉक्स में गिरावट हुई, लेकिन उसके बावजूद अधिकतर ऑटो स्टॉक्स ने अपना जो सपोर्ट लेवल है उसको मेंटेन किया है। ब्रोकरेज फर्म आईसीआईसीआई का कहना है कि आने वाले कुछ सप्ताह में शॉर्ट टू मीडियम टर्म में ऑटोमोबाइल सेक्टर के stock अप ट्रेंड में दिख सकते हैं। तो नंबर वन है अशोक लीलैंड। आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने निवेशकों को अशोक लीलैंड पर दाव लगाने का सुझाव दिया है। ब्रोकरेज फर्म ने शॉर्ट टू मीडियम टर्म यानी तीन महीने के टाइम फ्रेम में इसमें निवेश करने को कहा है। साथ ही इसका टारगेट हंड्रेड एंड फोर्टी रुपीज़ का दिया है। इन्वेस्टर्स को इसको बाय करना है अभी करंट प्राइस पर, और यहाँ से ये लगभग 11 से 12 परसेंट का रिटर्न दे सकता है। टेक्निकल साइड में अशोक लीलैंड के स्टॉक्स में पिछले तीन महीने में गिरावट का दुख देखा गया है और साथ ही देखा गया है कि इसका 111 पर एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है। तो आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने भी इसका स्टॉप लॉस एक सौ ग्यारह रुपये सेट करने को कहा है। सेकंड stock है मिंडा इंडस्ट्रीज़। आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने निवेशकों को ऑटो पार्ट्स बनाने वाली कंपनी मिंडा इंडस्ट्री के share में भी निवेश करने की सलाह दी है। ऑटो स्पेस में कंपनी आउट परफॉर्मर रही है। कंपनी ने इस साल निवेशकों को तगड़ा रिटर्न दिया है। हालांकि कंपनी के स्टॉक्स में बीच-बीच में करेक्शन भी हुआ है। शॉर्ट टर्म के लिए ब्रोकरेज फर्म ने मिंडा इंडस्ट्री का टारगेट 635 का दिया है। इस stock में 535 से पाँच सौ बावन के बीच में खरीदारी की सलाह दी है। साथ ही इसका स्टॉप लॉस 495 रखने का सुझाव दिया है, क्योंकि कंपनी का सपोर्ट लेवल 500 का है। इस stock में लगभग 14% के रिटर्न मिल सकते हैं।
फ्रेंड्स, ये एडवाइस आईसीआईसीआई डायरेक्ट की तरफ से है, ब्रोकरेज फर्म की तरफ से है। मेरी ओर से कोई रिकमेंडेशन नहीं है। आप अपनी समझ और financial advisor से सलाह लेकर ही इन्वेस्ट करें। मेरी ऑलवेज आप लोगों को ये सलाह रहती है कि जब भी आप इन्वेस्ट करें तो आप अपना नज़रिया लंबे समय तक होल्ड रखने का रखें। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर हाँ तो लाइक करें, share करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।